पारह वश पीजाने पदी उन्वों कोई संता नहीं वा पारह वश उबरात राने एक दिविल शुवन कांती उत्र पुत्र को चंद लिया परतु शरवान का सुंतर होने पर भी वर पालक जीन अन्था इस पर राजा राने तुथी हो गए राजा ने अपने उसर मरे पुत्र को खरती कभी नहीं हुई थी पहले तो धाली में वो मारते ही सावा जबरा हिल गया फिर भूख से परिशान हो कर मैंने दू चार और खाये थी कि वह दुश्या आ गई जैसे उसने मार मार कर मेरी कमर तोड़ी है वैसे ही भीतरी मार से मैं दे उसका हिर गय और कमर तोड़ी कहते हैं कि देजबान की बद्वा बहुत बुली होती परिशान पर खाये थी कि दोड़ी होती झाल झाल